तस्वीरों में दिख रहा ये कोई आम पत्थर नहीं है ये पत्थर है जिसको पाने के लिए सालों तक समंदर के किनारे पर लोग टक्टकी लगाए बैठे रहते हैं ये पत्थर अगर हाथ लग जाए तो रात और रात किस्मत पदल जाती है दरसल ये पत्थर है ही नहीं ये है धर्ती पर सबसे बड़े जीव वेल मचली के मुझे निकला पत्थर ये पत्थर पहले जब वेल मचली के मुझे निकलता है तब इतना सक्थ नहीं होता ये एक पेस्ट जैसा होता है जो बाद में कड़ा होकर पत्थर बन जाता है इसे अमबर्गृस कहा जाता है महराश्ट्र के कौंकर समुद्रितत पर ये खजाना मिला है जो वेल मचली के उगले पेस्ट से बना है करोणों की कीमत के पत्थर के साथ ठाने में एक गिरोह पकड़ा गया है जिसकी तसकरी करते वक्त ठाने क्राइम ब्रांच ने काशीनाथ पवार, दिली बिर्जे और ग्यानेश्वर मोरे को धरदबुचा है वेल मचली के मुह से निकले इस पत्थर के एक क्रीमती होने का राज भी जान लेते है दरसल इस पत्थर का इस्तेमाल दवाई कंपनियों या नामी ब्रांड्स के परफ्यूम्स बनाने में होता है जिस कारण परफ्यूम की फ्रेग्रिंस लंबे समय तक रहती है महराष्टर के कोंकर समुद्री तट पर वेल मचली के पत्थर खोजने के लिए कई महीने तो कभी कभी सालों लग जाते है पिछले कुछ सालों से महराष्टर के कोंकर के समुद्री किनारे पर वेल मचली देखी गई थी उसी के चलते तसकर कॉंकर के समुद्री तटों पर डेरा डाल कर बैठे थे उस वक्त उनके हाथ वेल मचली के मुह से निकला 11 किलो का पत्थर लगा जिसकी अंतर राष्ट्रिय बाजार में कीमत लगभग 20 से 22 करोर रुपे है इस पत्थर को तसकर मुंबई से सटे ठाने में बेचने आये थे जिसकी जानकारी ठाने क्राइम ब्रांच को मिली थी इस जानकारी के आधार पर ठाने क्राइम ब्रांच ने जाल बिचा कर आरूपियों के पास से ये पत्थर जब किया है इन आरोपियों के पास से पैंगोलिन नाम के प्राणी की खाल भी वरामद हुई है जिसकी कीमत 20 लाक रुपे तक है तीनों आरोपियों को गिरिफतार कर 6 अक्टूबर तक पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है झाल भी एन आरोपियों के पास से पास से बना के यंद नामों आरोपियों के तो भी झाल रजया रजब।